हाय फ्रेंड्स तो आज बात करते हैं best vlogging camera Canon G seven X Mark two के बारे में। जी हाँ ये है सपना का राजा Canon G seven X Mark two. ये हर एक व्लॉगिंग कैमरा जो भी आज तक बना है, उसमें सबसे बेस्ट है ट्रैवल व्लॉगिंग या इजी टू मैनेज और इजी टू कैरी कैमरा है। जी हाँ ये इस वक्त इंडिया में आ, आपको आउट ऑफ़ स्टॉक मिलेगा। बहुत डिमांड में है। पुराना आपको फिफ्टी सेवन थाउज़ेंड में मिलेगा। नया सत्तर हज़ार के आसपास मिलेगा। ये वन इंच का वन इंच सेंसर का कैमरा है। और उसकी खासियत ये है कि ये पॉकेट में बड़े आसानी से आ जाता है। जी हाँ बहुत स्लीक है। तो मैं आपको इस कैमरे को ऑन करके दिखाता हूँ। जब हम इस कैमरे को ऑन करेंगे तो हमें मिलता है वन इंच सेंसर का रेजोल्यूशन। जी हाँ वन इंच सेंसर रेजोल्यूशन इस कैमरे से हमें मिलता है। तो इस कैमरे की अगर हम बात करें तो ये जो कैनन का Canon G seven X Mark two है, ये ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा है। और जब इनसे व्लॉगिंग करते हैं तो ये डीएसएलआर से कहीं भी कम नहीं है। जी हाँ बस इसमें थोड़े से कम फ़ंक्शन है, लेकिन ये डीएसएलआर से बिल्कुल कम नहीं है। आप देख सकते हैं, वेरी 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 स्लीक है और इसमें फिक्स लेंस है। जी हाँ तो जो डीएसएलआर या point of shoot mirror cameras होते हैं या अभी नए मिरर कैमरास हैं, उनमें कुछ में फिक्स लेंस आते हैं और कुछ में चेंजेबल, तो आप चेंज कर सकते हैं लेंस, लेकिन इसमें फिक्स लेंस है जो कि F one point eight aperture का लेंस है। F one point eight aperture lens मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि वन पॉइंट एट एपर्चर लेंस से आप ज़्यादा बोके वीडियो में ले सकते हैं। जी हाँ तो जो लोग नए हैं वो नहीं जानते कि अपेचर क्या होता है। देखिए, अपेचर जितना कम होगा उतना ज़्यादा कैमरे का लेंस बोके बनाएगा। जो महंगे कैमरे होते हैं उनमें अपेचर कम होता है, उनके लेंसेज बहुत अच्छे होते हैं और वो ब्लर करते हैं पीछे से। तो ब्लर करने में हमें कम अपेचर वाला लेंस वाला कैमरा लेना होता है। एफ वन पॉइंट एट कम अपेचर है जिससे ब्लर होता है। एफ वन पॉइंट टू से सबसे ज़्यादा ब्लर होता है। और अब तक F zero point nine five aperture तक के लेंस आए हुए हैं, पर बहुत महंगे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा ब्लर करते हैं। लेकिन जनरली एफ़ वन पॉइंट एट बहुत अच्छा होता है ब्लर करने के लिए। इसके बाद एफ़ टू आता है, F two point four, F two point four के बाद F three, F three point five, F four, जितना एफ़ के नंबर्स बढ़ते जाएंगे उतना ब्लर कम होगा और सारी चीज़ पीछे से बैकग्राउंड में फोकस हो जाएगी। तो ये कैमरा ब्लर करने के लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि एफ़ वन पॉइंट एट है, फिक्स लेंस है, जूम भी करता है, फोर्टी एक्स तक जूम करता है। लेकिन सबसे अच्छी बात जो है इस कैमरे की वो है, आपको दिखाऊं तो इजी टू मैनेज। जी हाँ, आप ट्रैवलिंग पे जा रहे हैं, आप ट्रैवल कर रहे हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा एकदम हाई क्वालिटी इमेजेस और वीडियो चाहिए और ब्लर इमेजेस और वीडियो चाहिए डीएसएलआर कैमरे की तरह, तो सिर्फ यही एक कैमरा है जो बहुत ही छोटे, आप देख सकते हैं बहुत ही छोटे साइज़ में हाथ में आ जाता है, इजी टू कैरी है और जो इसकी इमेजेस और वीडियोस हैं वो इनक्रेडिबल हैं। ये इतना पॉपुलर कैमरा है कि कोई भी व्लॉगर इसको बेचना नहीं चाहता। आपको ये मैं मार्केट में मिलेगा ही नहीं। जब से ये लॉन्च हुआ था तब से व्लॉगर की इसके दीवाने हैं, कोई भी व्लॉगर इसके बिना अधूरा है, इस कैमरे के बिना। जी हाँ, इस कैमरे में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आ, ये डायल है और ये जूम है, ये पावर ऑन ऑफ बटन है। जी, ये इसमें फ्लिप स्क्रीन है, इस कैमरे में आप देख सकते हैं फ्लिप स्क्रीन, फ्लिप स्क्रीन है जो कि इस तरह से व्लॉगिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। तो जब हम व्लॉगिंग करते हैं तो इस तरह से आपको अपने ही चेहरा इस स्क्रीन में दिखता है, जो कि व्लॉगर के लिए बहुत ज़रूरी होता है। आप जान सकते हैं कि आप फोकस में है कि नहीं, ऑटो फोकस अच्छा है, आप पीछे आपकी वीडियो क्वालिटी क्या आ रही है, ये सब चीज़ें इसमें हैं। तो पीछे से अगर आप देखें इस तरह से साइड स्क्रीन है, वाईफाई बिल्ट है इसके अंदर। आप वाईफाई के ज़रिए अपनी बिना कार्ड को चेंज किए हुए मोबाइल पे आप इसकी वीडियोस इंस्टेंट ले सकते हैं वाईफाई ऑन करके। वाईफाई आपको मैं दिखा दूँ, इधर से है वाईफाई, अगर आप देख सकते हैं इधर वाईफाई है यहाँ पे। और इसमें जो फंक्शंस हैं वो आप देख सकते हैं, ये फंक्शंस हैं यहाँ पे। तो ये जो कैमरा है, ये कैमरा फंक्शंस आप देख सकते हैं।
ये जो कैमरा है ये इजी टू कैरी है, व्लॉगिंग के लिए इनक्रेडिबल है, मस्ट बाई है। इसकी जो प्राइस है वो सिक्सटी थाउजेंड तक है। इसके अंदर सिंगल बैटरी है, आप बैटरी को देख सकते हैं यहाँ पे। ऐसे बैटरी इस वक्त नहीं है, चार्जिंग पे होगी। तो ये बैटरी कवर है। तो इसकी बैटरी भी बहुत फुल डे चलती है वेरी। और इसमें कार्ड स्लॉट यहाँ पे है, बैटरी के पास यहाँ पे कार्ड स्लॉट है। तो ये कैमरा व्लॉगर की का ड्रीम कैमरा है, मार्केट में अवेलेबल नहीं है। ईबे पे मिल जाए तो बहुत अच्छा, आपको मिल गया तो आप समझिए बहुत ही लकी हैं। ये कैमरा कोई सेल नहीं करता, इवन दो मैं भी सेल नहीं करूँगा। मैं पूरी कोशिश करता हूँ इस कैमरे को ना सेल करूँ, बचाए रखूँ, जबकि बहुत अच्छे कैमरे अभी हैं मार्केट में नहीं आए हैं, लेकिन फिर भी मैं इस कैमरे को बचाता हूँ। और यही दीवानापन है इस कैमरे के लिए। F one point eight aperture जो है इसका फिक्स लेंस का जूम लेंस है, और ये जो लेंस है वो इनक्रेडिबल है ट्रैवल व्लॉगिंग के लिए। जी हाँ, इस कैमरे को आप देख सकते हैं, मस्ट। आपको अगर ये कैमरा कहीं भी ऑनलाइन मिल जाए तो प्लीज़ बाय कीजिए, इस डील को मत छोड़िए। अगर आपको कहीं भी ये Canon G seven X mark two camera मिलता है, ये आपके लिए वरदान होगा।